एक जंगल में खरगोश और कछुआ रहते थे। खरगोश स्वभाव से बहुत ही चंचल व फुर्तीला होता है। वहीं कछुआ बेचारा सुस्त व धीमी गति से चलने वाला। खरगोश को अपने इस स्वभाव पर बहुत घमंड होता है और वह कछुए के सुस्त स्वभाव का खूब मजाक उड़ाया करता था। एक दिन कछुए से दौड़ लगाने की बात कहता है। कछुआ मान जाता है। खरगोश को लगता है कि सुस्त कछुआ उसके जैसे तेज व फुर्तीले खरगोश को कैसे हरा सकता है। इसके बाद दूसरे दिन दौड़ लगाने का समय तय होता है। सारे जंगल के जंगली जानवर दौड़ देखने उस जगह पर पहुँच जाते हैं। खरगोश व कछुआ भी दौड़ के लिए तैयार रहते हैं। दौड़ की सीमा तय होती है। दोनों दौड़ना शुरू करते हैं। खरगोश अपने स्वभाव अनुसार जोर जोर से दौड़ता आगे बढ़ने लगता है। वहीं कछुआ अपनी कछुए चाल से धीरे धीरे दौड़ना शुरू करता है। खरगोश बहुत आगे निकल जाता है। आगे पहुंच वह पीछे देखता है तो उसे कछुआ दिखाई नहीं देता। वह सोचता है, अरे कछुआ तो दिखाई नहीं दे रहा, क्यों ना थोड़ा आराम कर लिया जाए। यह सोच वह आराम करने बैठ जाता है। तभी उसकी आंख लग जाती है। इधर कछुआ धीरे धीरे आगे बढ़ता बढ़ता खरगोश को पार कर अपनी तय की गई सीमा पर पहुंच जाता है। उधर खरगोश की आंख खुलती है तो वह भागा भागा निश्चित सीमा तक पहुंचता है। तो वह क्या देखता है कि कछुआ पहले ही वहां पहुंच चुका है। यह देख उसे बड़ी शर्म आती है। उसका घमंड चूर हो जाता है। खरगोश के घमंड व कछुए की निष्ठा से कछुआ तेज दौड़ने वाले खरगोश को हरा कर दौड़ जीत जाता है। तो बच्चों, इससे हमें यह सीख मिलती है कि घमंड करने वालों का घमंड एक ना एक दिन अवश्य टूट जाता है।